नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Multimedia Guruji YouTube चैनल पर। मेरा नाम है Sunil Kumar और आज हम बनाने जा रहे हैं 100 गज का 2 BHK floor plan with parking with shop 3D Max के अंदर। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और ओपन करते हैं 3D max 2017। दोस्तों इस Floor Plan को मैंने डिजाइन करा है जिसका पूरा इंटरफेस पहले आपको समझा देता हूं, फिर हम 3D max के अंदर जाएंगे। यहाँ पे सबसे पहले इस एरिया के अंदर यानी कि 100 गज के अंदर हमें टू साइड ओपन मिल रहा है, एक राइट हैंड साइड में और एक फ्रंट में। तो यहाँ पे ओपन एरिया है और बॉटम में यहाँ पर ओपन एरिया आपको मिल जाएगा। Then इसके अलावा टू साइड वॉल्स है। यहाँ पे सबसे टॉप पर मैंने दो रूम क्रिएट करे हुए हैं जिसमें छह बाय छह का बेड भी लगा हुआ है, टू बाय सिक्स की वार्डरोब भी है और वन बाय सिक्स का टीवी सेक्शन भी है दोनों में। इसके अलावा सोलह बाय ग्यारह का एक लिविंग रूम अवेलेबल है जिसमें विंडो भी लगी हुई है। Then इसके अलावा लेफ्ट हैंड साइड में सात बाय चार का एक कंबाइंड वॉशरूम भी है और साढ़े सात बाय छह का किचन भी है, ओपन किचन। Then इसके अलावा साढ़े ग्यारह बाय तेरह फीट का पार्किंग एरिया भी है with stairs. Then right hand side में यहाँ पे शॉप का एरिया क्रिएट करा हुआ है, वो भी साढ़े ग्यारह बाय तेरह के अंदर, और ये टू साइड ओपन है। तो ये तो था हमारा Floor Plan का डिजाइन। अब इसे 3D max के अंदर ओपन करते हैं, लेकिन पूरा Floor Plan क्रिएट करने से पहले मैं आपको इस इमेज का मेजरमेंट बता देता हूं। इस इमेज के अंदर जो Floor Plan मैंने क्रिएट करा है उसकी फ्रंट की टोटल विड्थ है 25 फीट और जो इसकी टोटल लेंथ है वो है 36 फीट। और इसके अलावा मैंने यहाँ पे 4 फीट की एक्स्ट्रा स्टेयर्स एक्सटेंड करी हुई है जो कि बाहर की साइड है, ये हमारे साइज के अंदर इंक्लूड नहीं है। और then ऐसे ही फ्रंट के अंदर एक्सटेंड करा हुआ है और इसके अलावा वन वन फीट मैंने मार्जिन और क्रिएट करा हुआ है। तो टोटल इस इमेज की विड्थ होनी चाहिए 31 फीट और टोटल इसकी लेंथ होनी चाहिए 42 फीट। तो हम जो प्लेन क्रिएट करेंगे इस इमेज को सेट करने के लिए वो इसी साइज के अंदर क्रिएट करेंगे 31 बाय 42 फीट। तो चले जाते हैं 3D max के अंदर, ऑल्ट डब्ल्यू से मैं इसको वापस से अपने सही व्यू के अंदर ले आता हूँ। प्लेन का यूज करके सबसे पहले टॉप व्यू पे एक प्लेन क्रिएट करूंगा। यहाँ पे जो यूनिट मैं यूज करने वाला हूँ वो फीट के अंदर यूज करूंगा। अगर बाय डिफॉल्ट आपको यहाँ पे फीट ना शो करे तो इसके लिए हम जाएंगे कस्टमाइज के अंदर यूनिट सेटअप में, then इसमें डेसिमल फीट का आपने इस्तेमाल करना है यूएस स्टैंडर्ड के सेक्शन में। Then इसके बाद ओके कर देंगे। अब यहाँ पे प्लेन का साइज हम रखेंगे लेंथ में 42 फीट और विड्थ में 31 फीट, और इसके अलावा जो लेंथ और विड्थ सेगमेंट है वो हम वन बाय वन रखेंगे। तो इतना बड़ा प्लेन हमारा क्रिएट होने वाला है। अब F3 press करके इसका फेस हम यहाँ पे देख लेते हैं और इसमें इमेज सेट करेंगे। इसके लिए प्रेस करेंगे हम M, M से मटेरियल एडिटर आ जाता है। इसके अंदर बाय डिफॉल्ट 2017 के अंदर जो मुझे मटेरियल मिल रहा है वो है फिजिकल मटेरियल, लेकिन मैं स्टैंडर्ड मटेरियल यूज करना चाहता हूँ क्योंकि उसका इंटरफेस बाय डिफॉल्ट काफी बेटर मिलता है। तो यहाँ पे फिजिकल मटेरियल पे क्लिक करके मैं नीचे जाता हूँ और स्कैन लाइन के अंदर स्टैंडर्ड पे क्लिक कर देता हूँ। Then ओके, अब इसके बाद डिफ्यूज के अंदर आगे जो नन का ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करेंगे और जाएँगे सबसे टॉप पर बिट मैप के अंदर। डबल क्लिक करके इसको कंफर्म कर देते हैं और डेस्कटॉप पे जाके मैं अपने इस टेक्सचर को इंपोर्ट कर लेता हूँ। रेफरेंस के लिए अगर आपको इस Floor Plan की रिक्वायरमेंट होगी तो इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अब यहाँ पर सेम साइज देने के लिए आपको सेम लेंथ और सेम विड्थ इस साइज के अंदर भी देनी होगी। तो यहाँ पे विड्थ मैं दे देता हूँ 31 और लेंथ दे देता हूँ 42 फीट। तो ये साइज एक्यूरेट अब आ चुका है। यहाँ पे assign material to selection, then show shaded material in view port. तो हमारा मैप अब यहाँ पे विजिबल होना स्टार्ट हो गया है। ऑल्ट डब्ल्यू से इस व्यू को मैं लार्ज कर देता हूँ, लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूँ कि जो Floor Plan मैंने इंपोर्ट करा हुआ है ये हाई क्वालिटी के अंदर शो कर रहा है। बाय डिफॉल्ट आपको ये प्लान ऐसा नहीं दिखाई देगा। इसके लिए क्वालिटी मैनेज कैसे करी जाती है आपके बिट मैप और व्यू पोर्ट के अंदर, इसके लिए आपको प्लस बटन में जाना होगा, देन इसके बाद कॉन्फ़िगर व्यू पोर्ट्स के अंदर जाएँगे और यहाँ पर डिस्प्ले परफॉर्मेंस के अंदर आपको मिलेगा टेक्सचर्स मैप। टेक्सचर्स मैप में जाके यहाँ पे मैंने रेजोल्यूशन करी हुई है 2K तक, यानी कि 2048 पिक्सल्स। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे 512 होती है। तो आपको इसकी क्वालिटी को मैनेज करने के लिए 512 पिक्सल्स को 2048 में कन्वर्ट करके देन फिर अप्लाई करना होगा और ओके, तब आपकी ये क्वालिटी क्लियर हो जाएगी। और अगर तभी आपकी क्वालिटी क्लियर ना हो तो आप एक बारी 3D Max को रीस्टार्ट करके देख सकते हो। तो यहाँ पर हमारा टेक्सचर अब क्लियरली दिखाई दे रहा है। अब सबसे पहले हमने क्या करना है, प्लेन लेना है और यहाँ पर एक और प्लेन क्रिएट करेंगे, लेकिन उससे पहले मुझे इस पूरे Floor Plan को थोड़ा सा बैक साइड में करना पड़ेगा ताकि जो ग्राफ है वो आगे आ जाए। इसका रीजन ये है कि जब भी हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे तो वो ऑब्जेक्ट इस प्लेन के अंदर डिसॉल्व हो सकता है। तो मैं ऑल्ट डब्ल्यू का इस्तेमाल करके दूसरे व्यू के अंदर चले जाता हूँ और इसको थोड़ा सा नीचे की साइड कर दूंगा। तो अब आप देख पा रहे हो कि हमारा ये जो प्लान है कैसा शो कर रहा है। जी प्रेस करके ग्रिड हटा लेते हैं। देन अब प्लेन क्रिएट करेंगे एक कॉर्नर पर। आज सिर्फ मैं वॉल्स का पूरा स्ट्रक्चर बनाने वाला हूँ विद कॉलम्स। तो ये प्लेन मैंने क्रिएट कर दिया है। यहाँ पे जो साइज आपको देखने को मिलेगा वो होएगा 9 इंच का। तो मैं साइज इसको देता हूँ 0.75 बाय 0.75। ये एक्यूरेट साइज 9 इंच का कॉलम हम यूज कर रहे हैं। और जो हमारे Floor Plan की पूरी चार दीवारी होती है, प्लॉट की जो चार दीवारी होती है वो डबल ब्रिक्स की बनाई जाती है, यानी कि उसमें भी वॉल 9 इंचेस मोटी होगी कॉलम के बराबर। लेकिन अंदर स्पेस को ध्यान में रखते हुए हम सिंगल कॉलम्स की ब्रिक क्रिएट करते हैं ताकि हमें अंदर ज्यादा से ज्यादा स्पेस मिल सके। तो ये एक प्लेन हमने क्रिएट कर दिया है। राइट क्लिक करके इसे मैं कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली कर देता हूँ। अब पॉलीगन के अंदर कैसे वर्क करा जाता है, इसमें वन, टू, थ्री, फोर, फाइव ये पाँच कंट्रोल्स होते हैं, जिसमें आज सिर्फ मैं आपको एजेस का इस्तेमाल करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे एजेस पे मैंने क्लिक करा और एफ फोर प्रेस कर देता हूँ ताकि आपके बनाए हुए ऑब्जेक्ट के चारों तरफ जितने भी एजेस हैं वो यहाँ पे शो करे। तो राइट हैंड साइड का मैंने एज सेलेक्ट कर लिया है और मिडल बटन का इस्तेमाल करके मैं व्यू पोर्ट को आसानी से मूव कर सकता हूँ। शिफ्ट प्रेस करूंगा और होल्ड करके रखूंगा, देन ड्रैग करूंगा एक्स एक्सेस के अंदर, तो यहाँ पे हमारी वॉल जो है वो फटाफट एक्सटेंड हो चुकी है। अब ऐसे ही नेक्स्ट कॉलम हमें क्रिएट करना है, लेकिन कॉलम के साथ साथ यहाँ पे एक वॉल भी क्रिएट हो रही है, तो हमें उसके लिए भी कट और कनेक्ट साथ के साथ क्रिएट करते हुए जाना है। तो यहाँ पे शिफ्ट के साथ दोबारा से मैं एक्सटेंड करूंगा, देन दोबारा से एक्सटेंड करूंगा, यानी कि शिफ्ट आपने प्रेस ही करके रखना है और वॉल एक्सटेंड करते जानी है। जैसे ही आप क्लिक को छोड़ के दोबारा ड्रैग करोगे वैसे ही एक कनेक्ट आपका यहाँ पे क्रिएट हो चुका होगा। तो ये हमारा एरिया बन गया। अब ऐसे ही दोबारा से इसे एक्सटेंड करते हैं, देन इसके बाद ऐसे ही नीचे एक्सटेंड करते हैं। अब ये एरिया है विंडो के लिए, नीचे पहले वॉल क्रिएट करते हैं, देन उसके बाद विंडो और विंडो के ऊपर भी वॉल क्रिएट करते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर वॉल ही क्रिएट करते हुए जाएंगे, बीच में आपने कोई स्पेस नहीं छोड़ना है विंडो या डोर के लिए, पूरा कवर करते हुए जाएंगे। इसके बाद दोबारा से एक्सटेंड करा इस कट तक और फिर दोबारा से एक्सटेंड करेंगे। अब यहाँ पर वॉल आ चुकी है, तो वॉल के लिए हमें एक कट देना होगा। देन इसके बाद दोबारा से एक्सटेंड करेंगे और फिर एक बारी और। अब लेफ्ट हैंड साइड की इस वॉल को एक्सटेंड कर देते हैं यहाँ तक, क्योंकि इसके बाद डोर का जो फ्रेम है वो हम क्रिएट करेंगे। तो अब यहाँ पर विंडो का एरिया है, इस विंडो के एरिया को भी एक्सटेंड कर देते हैं। देन इसके बाद कॉलम है, कॉलम को भी एक्सटेंड करेंगे। जो हमारा डोर है वो डोर भी वॉल के नीचे ही शो करेगा, तो इसको भी हमें एक्सटेंड करना है। ऐसे ही सेम यहाँ पर भी वॉल के स्पेस के लिए एक एक्सटेंड करा, देन दोबारा से, और अब दोबारा से लेफ्ट हैंड साइड में इसको भी एक्सट्रूड कर देंगे। तो शिफ्ट और ड्रैग करके मैं इस टाइम एजेस को एक्सट्रूड कर रहा हूँ और जो हमारी वॉल है वो बहुत ही इजी वे के अंदर एक्सट्रूड हो रही है। तो ऐसे ही यहाँ पे भी एक्सटेंड कर दिया। अब शॉप के लिए ये जो एरिया है ये है एंट्रेंस के लिए, लेकिन इसके ऊपर भी तो वॉल क्रिएट होएगी, तो यहाँ पे भी हमें इस वॉल को क्रिएट करते हुए जाना है, कोई गैप नहीं छोड़ना है। और ऐसे ही नीचे भी, और ये हमारा इस घर का थर्ड कॉर्नर जो है वो हमने क्रिएट कर लिया है। अब ऐसे ही दोबारा से लेफ्ट में लेकर जाएंगे और फिर दोबारा से एक्सट्रूड करेंगे। यहाँ पे हमें वॉल दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन हमने क्रिएट करनी है। पूरी की पूरी चार दीवारी आपकी कवर होनी चाहिए, लेकिन इसमें कॉलम्स के कट भी शो करने चाहिए। तो ये रहा एरिया देन इसके बाद यहाँ पे भी एक्सट्रूड कर दिया और उसके बाद दोबारा से एक्सट्रूड कर दिया। अब ये जो प्लेन सरफेस है, ये शायद गलती से छूट गया था, लेकिन यहाँ पे प्रॉपर वॉल रहेगी और ये जो स्टेयर्स और वॉल के बीच में गैप शो कर रहा है, ये गैप नहीं आएगा, प्रॉपरली फिक्स हो जाएगा यहाँ पर। तो इस गैप को इग्नोर करते हुए पूरा का पूरा वॉल हम क्रिएट करेंगे। यहाँ पे गेट के ऊपर भी वॉल आएगी और उसके बाद ये फोर्थ कॉर्नर जो हमारा है वो भी क्रिएट हो चुका है। अब फटाफट इस एरिया को कंप्लीट कर लेते हैं ताकि हमारी जो रूम की चार दीवारी है, पूरे घर की चार दीवारी है, वो कंप्लीट हो जाए। तो ये हमारा कॉलम बन गया। देन इसके बाद किचन के एरिया की ये डबल ब्रिक वॉल क्रिएट हो रही है और उसके बाद किचन और वॉशरूम के बीच की जो वॉल है उसके लिए भी मैंने कट दे दिया और यहाँ पे कॉलम कंप्लीट कर दिया। देन इसके बाद फिर एक बड़े कॉलम के लिए स्पेस दे दिया और फिर वॉल के लिए कट दे दिया यहाँ पर। देन इसके बाद कॉलम कंप्लीट होने का कट दे दिया और अब लास्ट में इन दोनों वॉल्स को हमें कनेक्ट करना है। तो इसके लिए आपको ड्रैग करके कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल आमने सामने के दोनों एजेस आपने कनेक्ट करने हैं और इसके बाद नीचे लिस्ट में जाना है और यहाँ पे क्लिक करना है ब्रिज पर। जैसे आप ब्रिज पे क्लिक करोगे आपकी वॉल कनेक्ट हो जाएगी। अब चार दीवारी तो हमारी बन गई है। अब इसके बाद जो वॉल अंदर की हमने क्रिएट करनी है सिंगल ब्रिक वाली, उसे हम क्रिएट कर लेते हैं फटाफट। यहाँ पर शिफ्ट प्रेस करके अब ये दोनों रूम्स के बीच का जो डिवाइडर था वो हमने क्रिएट कर दिया है और उसके बाद जो बड़ा कॉलम है सेंटर में उसको भी मैंने एक्सटेंड कर दिया कुछ इस टाइप से। अब इसके बाद यहाँ पर हमारा डोर आने वाला है और उस डोर को इक्वल करने के लिए उस डोर के ऊपर भी तो हमें वॉल देनी पड़ेगी। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इन तीनों एजेस को सिलेक्ट करके इसे मैं ड्रैग कर देता हूँ थोड़ा सा अंदर की साइड, क्योंकि मुझे पता है कि ये इस कॉलम के बराबर ही आने वाला है। अब शिफ्ट प्रेस करके मैं दोबारा से एक्सटेंड कर देता हूँ ताकि ये जो हमारा कॉलम है ये इस वॉल की बराबरी कर सके। तो अब इन दोनों आमने सामने की वॉल्स को हम सिलेक्ट करते हैं और कर देते हैं ब्रिज। तो इसमें मोस्टली जो अब हमारा वर्क होएगा वो ब्रिज के साथ ही होएगा। तो यहाँ पे शिफ्ट प्रेस करा और इस वॉल को भी एक्सटेंड कर दिया और उसके बाद परफेक्टली इसको सेट करने के बाद दोनों एजेस को सिलेक्ट करके ब्रिज। तो यहाँ पर दो रूम्स हमारे क्रिएट हो चुके हैं। अब इसके बाद वॉशरूम को कंप्लीट करते हैं। एक कट यहाँ पे मिस हो गया तो इसको हमें कंप्लीट करना पड़ेगा। अब देखते हैं कैसे कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे वॉशरूम और किचन के बीच का जो एरिया है उसको मैं पहले कंप्लीट कर लूं। यहाँ पे कॉलम को कंप्लीट करूंगा और ये कॉलम हमारा बन चुका है, लेकिन यहाँ पे वॉल के लिए भी मुझे स्पेस चाहिए था तो मैं इसको कम करूंगा और दोबारा से एक्सट्रूड कर दूंगा। तो ये एरिया हमारा कॉलम का बन गया। देन इसके बाद वॉल यहाँ पे एक्सटेंड कर दी और अब इस वॉल को इसके साथ कनेक्ट करना है, बिल्कुल इक्वल में। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपल से दो एजेस को मैं यहाँ पे डिलीट कर दूँगा और दोबारा से बैक चले जाऊँगा इसके इक्वल में। फ़िलहाल तो अंदाज़ा ही लगा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे मैंने कोई कनेक्ट नहीं दिया है। अब शिफ्ट प्रेस करके मैंने ड्रैग कर दिया और अब दोनों वॉल्स को मैं यहाँ पे ब्रिज कर लेता हूँ। अब कर लेते हैं इन दोनों वॉल्स को भी ब्रिज में। तो यहाँ पे किचन और वॉशरूम हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब ऐसे ही पार्किंग और किचन के बीच का जो एरिया है उसको भी कंप्लीट कर लेते हैं और ये डोर का एरिया भी कवर हो गया। देन कॉलम के लिए साथ के साथ हम यहाँ पे गैप देकर चलेंगे। ये एरिया भी कंप्लीट हो गया। इन दोनों को सिलेक्ट करके मैं कर लेता हूँ ब्रिज और इसके बाद जो हमारे कॉलम्स है कंट्रोल का यूज करके मैं इन एजेस को सिलेक्ट करके एक्सटेंड कर दूँगा। तो ये हमारा कॉलम भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो बीच बीच में मैंने बड़े कॉलम भी रखे हुए हैं, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। और अब इसके बाद शॉप और पार्किंग के बीच की जो वॉल थी, इनके आमने सामने के दोनों एजेस को सिलेक्ट करके मैं इसे भी ब्रिज कर देता हूँ। तो पूरा का पूरा जो डिजाइन है अब वो कवर हो चुका है। तो मैं ऑल्ट डब्ल्यू का इस्तेमाल करके अब प्रोस्पेक्टिव व्यू के अंदर आ जाता हूँ और अब बताता हूँ कि इसको निकालना कैसे है, यानी कि एक्सट्रूड कैसे करना है। इसके लिए मैं चले जाता हूँ अब फोर प्रेस करके पॉलीगन के अंदर। पॉलीगन का काम होता है पूरे के पूरे सरफेस को सिलेक्ट करना। तो ये सरफेस मैंने सिलेक्ट कर लिया है। देन इसके अंदर हम क्या करेंगे, डोर के लिए पहले स्पेस छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे डोर वाला एरिया कौन कौन सा है, एक तो ये है वॉशरूम के लिए, ऑल्ट का यूज करके इसको डिसलेक्ट कर देता हूँ। देन रूम्स के लिए इनको डिसलेक्ट कर दिया, बाहर एंट्रेंस के लिए इसको भी डिसलेक्ट कर दिया, और third entrance, second entrance and gate के लिए, और ये जो शॉप के एंट्रेंस के लिए ये एरिया मैंने छोड़ दिया। तो ऑलमोस्ट जितने गैप्स मुझे चाहिए थे वो सारे के सारे यहाँ पे मैं गैप छोड़ चुका हूँ। देन अब मैं क्या करूंगा, राइट क्लिक करके एक्सट्रूड के इस बॉक्स पे क्लिक करूंगा ताकि मैं इसके अंदर एक पर्टिकुलर अमाउंट दे सकूं। तो यहाँ पे मेरा फर्स्ट एक्सट्रूड होएगा, तीन फीट में मैं एक्सट्रूड दे दूंगा। ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पर हमें अब एक स्पेस और छोड़ना है, वो है विंडो के लिए। तो विंडो के लिए कौन कौन सा एरिया था यहाँ पर, एक तो हमारा लिविंग रूम के लिए था विंडो, ऊपर से एक रूम के लिए विंडो था, और शॉप के जो शेल्फ बनेंगे उसके लिए भी मैंने इतना ही स्पेस छोड़ा हुआ है। तो विंडो के जो एरिया थे वो मैंने डिसलेक्ट कर दिए। अब मैं दोबारा से इसको एक्सट्रूड करने वाला हूँ। तो राइट क्लिक करके एक्सट्रूड पे क्लिक करते हैं। इस बारी एक्सट्रूड मैं करूंगा फोर फीट के अंदर, देन ओके. और इसके बाद सिक्स प्रेस करके इस पॉलीगन को मैं ऑफ कर दूंगा। तो अभी जो हमारा प्लॉट डिजाइन हुआ है वो इतने एक्सटेंशन तक एक्सट्रूड हुआ है, यानी कि थ्री फीट और उसके बाद फोर फीट, टोटल सेवन फीट तक, जहां तक हमारी विंडो खत्म होती है और जहां तक हमारा डोर खत्म होता है। इसके बाद एक एक्सट्रूड और होगा, लेकिन उससे पहले मैं इसमें टेक्सचरिंग करूंगा और फर्नीचर सेट करूंगा। उसके बाद फिर फाइनल एक्सट्रूड करके ऊपर सीलिंग पे वर्क करेंगे। तो एक बड़े प्रोजेक्ट को लेके मैं यहाँ पे चल रहा हूँ और आगे आपको इससे रिलेटेड और भी पार्ट्स देखने को मिलेंगे। तो आई होप दोस्तों आपको इतना पार्ट बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर क्वेश्चन कर सकते हो। आई होप दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब करें और प्रेस करें साथ में बने बेल आइकन को, ताकि टाइम टू टाइम होने वाले अपडेट आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में इसी टॉपिक के साथ।